भारत की अधिकान शबादी गाउं में रहती हैं ये अधिया भारत की वास्तिविक स्थिती को महसूस करना चाते हैं तो आपको गाउं में जाना होगा गाउं के साधारन लोगों के साथ रहना होगा और उनकी जीवन शैली को अपनाना होगा और अपनी संस्कृति और विरास् जुड़ना होगा तेजी से बढ़ती दुनिया में जहां पारश्परिक्ट समवाद पीछे छूट रहे हैं मुझे जानकर प्रसंता हो रही है कि उच्छ शिक्षन संस्थानों के राष्टिय स्वय योजना के हमारे स्वय सेवक गाउं में जाते हैं अपने विशेश शिवरों में साथ दिन तक रहते हैं और यह स्थिति उन्हें भारतिय समाज की वास्तविक्ता से रूबरू करवाती हैं उन्हें ग्रामीन जीवन सीखने का अफसर मिलता है उन्हें ग्रामीनों की समस्याओं को जानने का अफसर मिलता है वो ग्रामीन भारत की क्या मुश्किलें उसको जान पाते हैं मुझे NSS के ऐसे कई शिवरों में जाने का अफसर अपने लोग सबाक्षेतर हमिरपुर्प हिमाचल परदेश में भी मिला और आपकी कारेचली को करीब से देखने का अफसर मिला है और हर बार मैं यही सोचता था कि आखिर कौन सी ऐसी वो शक्ति है जो इन इव करपन और सेवा भाव के साथ राष्टिय सेवा के लिए प्रेडित करती है कौना के सूर्य मंदर के रत के चक्र से प्रेडित होकर बनाया NSS का प्रतीक चिन चक्र के प्रहरों को दर्शाने वाली आठ तिलिया है जो इसके स्वें स्वेवकों को आठो प्रहर निरंतर रचना आत्म गतिशीलता के लिए प्रेडित करती है राष्टिय सेवा योजना कारेकरम इन होनहार युवाओं को समस्याओं का समधान खोजने की दिशा में काम करने का प्रयाप्त अफसर देता है राष्टिय सेवा योजना की गतिविदियां वास्तव में राष्ट निर्मान में सही योगी